Hello दोस्तों, welcome to Tech Studio, मैं अजहर साबरी। कौन नहीं चाहता कि हमारा SmartPhone का कैमरा जादू करे, यानी कि वैसा फोटो क्लिक करे जो कि देखने में लगे कि डीएसएलआर कैमरा के द्वारा क्लिक किया गया पिक्चर है। अगर आपके फोन में डीएसएलआर की तरह पिक्चर क्लिक नहीं होता है तो आप चिंता बिल्कुल ना करें। हम आपको बताएंगे ऐसे ऐप्स जिसको यूज करके आप डीएसएलआर कैमरा की तरह पिक्चर क्लिक कर सकते हैं और आपको डेफिनेटली पसंद भी आएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोस के अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। यदि आप ये जानना चाहते हैं कि व्हाट्सएप या ईमो जैसे ऐप्स पर वॉइस कॉलिंग की वॉइस रिकॉर्डिंग कैसे करें तो आप आई बटन पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं, आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप मिल जाएगा। अब चलिए उन ऐप्स के बारे में बात करते हैं जिसको यूज करके आप अपने SmartPhone से डीएसएलआर की तरह फोटो क्लिक कर सकते हैं। Number one, DSLR blur effects. नाम से ही पता चल रहा है कि डीएसएलआर की तरह ब्लर का इफेक्ट भी हम इस ऐप को यूज करके फोटोग्राफी में कर सकते हैं। इस ऐप में आपको अलग-अलग तरह के ब्लर करने के ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि circular blur, line blur, touch to blur और टच टू फोकस वगैरह का भी फीचर मिलता है। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आपका फोटो का बैकग्राउंड ब्लर हो तो आप इस ऐप को यूज करें, डेफिनेटली आपको पसंद आएगा। एक और बात कि ये ऐप बिल्कुल फ्री है, यानी कि आप अपने एंड्रॉयड फोन में इस ऐप को इंस्टॉल करके फ्री ऑफ कॉस्ट डीएसएलआर की तरह फोटोग्राफी क्लिक कर सकते हैं। और इस ऐप की रेटिंग प्ले स्टोर में 5 आउट ऑफ 4.5 स्टार भी मिले हैं। अब बढ़ते हैं नंबर दो की तरफ। नंबर दो पर है Adobe Lightroom photo editor and pro camera. इसके नाम से भी यह पता चलता है कि आप इस ऐप को यूज करके प्रोफेशनल टाइप का फोटोग्राफी कर सकते हैं। दूसरी बात कि ये जो प्रोडक्ट है ये अडोबी का प्रोडक्ट है और अडोबी का प्रोडक्ट हम सबको पता है कि कितना बेहतरीन होता है। इस ऐप को यूज करके आप बेहतरीन फोटो तो क्लिक कर ही सकते हैं, इसके साथ-साथ आपको इस ऐप में फोटो एडिटिंग करने का भी ऑप्शन मिलता है। इसके अलावा ये ऐप भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी कि आप इस ऐप को भी अपने फोन में इंस्टॉल करके फ्री ऑफ कॉस्ट बेहतरीन फोटो क्लिक कर सकते हैं और एडिट भी कर सकते हैं। इस ऐप का प्ले स्टोर पर अगर रेटिंग देखें तो रेटिंग है 5 आउट ऑफ 4.3 स्टार। अब बढ़ते हैं नंबर तीन की तरफ। नंबर तीन पर है camera MX photo and video camera. नाम से पता चलता है कि आप फोटो और वीडियो के लिए इस ऐप को यूज कर सकते हैं। और इस ऐप में क्या-क्या खास फीचर्स मिलते हैं यह भी मैं आपको बता देता हूं। तो इस ऐप को यूज करके आप जो है हाई क्वालिटी का फोटोग्राफी कर सकते हैं, वीडियोग्राफी भी कर सकते हैं। इसके साथ-साथ आपको टाइमर एंड डिलेड शॉट का भी ऑप्शन मिल जाता है, ग्रिड लाइन वगैरह का भी ऑप्शन मिल जाता है। And photo and video editor में आपको क्रॉप करने का, ब्राइटनेस चेंज करने का, कॉन्ट्रास्ट चेंज करने का, यानी कि जो वीडियो एडिटिंग के लिए बेसिक्स टूल्स चाहिए होते हैं वो सारा टूल्स भी आपको यहां पर मिल जाता है। यह भी ऐप फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी कि आप इसे भी अपने फोन में इंस्टॉल करके फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस ऐप की रेटिंग की, तो इस ऐप की रेटिंग प्ले स्टोर पर 5 आउट ऑफ 4.3 स्टार दिए गए हैं। अब बढ़ते हैं नंबर 4 की तरफ। नंबर 4 पर है beauty camera plus candy face selfie and collage. नाम से ही ये पता चल रहा है कि सेल्फी के लिए ये ऐप बेहतरीन है और इस ऐप को यूज करके आप जो है कॉलेज टाइप की भी फोटोग्राफी सेटिंग वगैरह कर सकते हैं, बैनर वगैरह बना सकते हैं। फोटो के बैकग्राउंड को ब्लर करने का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा फोटो कॉलेज मेकर को भी यूज कर सकते हैं और इसको यूज करके आप 18 पिक्चर्स को एक साथ मिक्स कर सकते हैं। इसके अलावा इस ऐप को यूज करके आप फोटो एडिटिंग भी कर सकते हैं और जितने भी बेसिक टूल्स होते हैं एडिटिंग के लिए वो सारा ऑप्शन आपको इस ऐप में मिल जाता है। अब बात करते हैं इस ऐप की रेटिंग की, तो इस ऐप का प्ले स्टोर पर रेटिंग है 5 आउट ऑफ 4.1 स्टार। अब बढ़ते हैं पांचवें यानी कि आखिरी नंबर की तरफ। पांचवें नंबर पर है अ बेटर कैमरा। इस ऐप को भी यूज करके आप अच्छी फोटोग्राफी कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। इसके अलावा इस ऐप में और क्या फीचर्स मिलते हैं ये भी मैं आपको बता ही देता हूं। तो इसमें आपको नाइट मोड का ऑप्शन मिल जाता है, video and photo time lapse का ऑप्शन मिल जाता है, टाइमर सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है, डिफरेंट काइंड्स ऑफ फोकसिंग का ऑप्शन मिल जाता है, आईएसओ सेट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। ये ऐप भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी कि इस ऐप को भी अपने फोन में इंस्टॉल करके free of cost unlimited use कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस ऐप की रेटिंग के बारे में, तो प्ले स्टोर पर इस ऐप की रेटिंग 5 आउट ऑफ 3.9 स्टार्स मिले हैं। तो ये आपने देखा 5 best DSLR camera apps जो कि आप अपने एंड्रॉयड फोन में यूज करके कहीं ना कहीं एक तरह का अपने कैमरे को यूज करके मैजिक कर सकते हैं, बेहतरीन फोटोग्राफी कर सकते हैं। और अगर आप फोटोग्राफी के शौकीन हैं तो डेफिनेटली आप इनमें से कोई एक ऐप को ट्राई जरूर करें, आपको डेफिनेटली पसंद आएगा। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें और Tech Studio के साथ बने रहें। फिर मुलाकात होती है किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, बाय बाय।